पूरे देश में हुआ CAA लागू, हाई अलर्ट पर यूपी पुलिस, कट्टरपंथियों ने रची थी साजिश, फिर चला यूपी पुलिस का डंडा। भारत सरकार ने सोमवार 11 मार्च 2024 को नागरिकता संशोधन अधिनियम CAA का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। पूरे देश की पुलिस को इस मौके पर हाई अलर्ट पर रखा गया है। पुलिस ने जमीन से लेकर सोशल मीडिया पर कड़ी नजर रखी है। लोगों से लगातार भ्रामक खबरों से बचने की अपील की जा रही है। इसके बावजूद इस अपील को कुछ लोग हल्के में ले रहे हैं और लोगों के बीच भ्रम फैलाने का काम कर रहे हैं। ऐसी एक खबर Uttar Pradesh से सामने आ रही है, जहां Arif Thanvi नामक एक व्यक्ति CAA को लेकर माहौल बिगाड़ने का काम कर रहा था। Arif Thanvi लगातार CAA के खिलाफ अफवाह उड़ा रहा था, जिसके बाद पुलिस ने जांच करते हुए सोमवार 12 मार्च 2024 को Arif को गिरफ्तार कर लिया। क्या है पूरा मामला, जानेंगे आज की स्पेशल स्टोरी में। साथ ही बात करेंगे CAA और इससे जुड़े यूपी पुलिस के चाक चौबंदियों की। नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं Capital TV Uttar Pradesh की स्पेशल स्टोरी। पूरा मामला Muzaffarnagar जिले के थाना क्षेत्र कोतवाली नगर का है। पुलिस ने मंगलवार को बताया था कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और व्हाट्सएप पर एक ग्रुप चलाया जा रहा है जिसका नाम थानवी टाइम्स है। इस ग्रुप को Arif Thanvi नामक व्यक्ति संचालित करता है। पुलिस ने आगे बताया कि इस ग्रुप में लगातार CAA को लेकर भ्रामक खबरें शेयर की जा रही थी, जिसे पुलिस ने सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वाली हरकत करार दिया है। Arif के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि Arif Thanvi मूल रूप से Muzaffarnagar के खालापार इलाके का निवासी है। यह वही क्षेत्र है जहां CAA विरोधी हिंसक प्रदर्शन हुए थे, जिसमें पुलिस अधीक्षक को जान से मारने की कोशिश भी की गई थी। हालांकि इस हमले में एसपी बाल-बाल बच गए थे। बता दें कि दबिश के दौरान Arif अपने घर पर ही था। गिरफ्तारी के साथ उसका मोबाइल फोन भी जब्त कर लिया गया है, जिसका उपयोग वह भ्रामक खबरें फैलाने के लिए कर रहा था। कौन है Arif Thanvi? मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Arif Thanvi एक झोला छाप डॉक्टर है जो हकीमी आदि की क्लिनिक चलाता है। चौंकाने वाली बात यह है कि साल 2018 के अगस्त माह में Muzaffarnagar के तत्कालीन पुलिस अधीक्षक की मौजूदगी में Arif की बहन सना को पुलिस ने सम्मानित किया था और रक्षाबंधन के मौके पर उन्हें एक दिन का थाना प्रभारी भी बनाया था। इस दौरान सना थानवी को बाकायदा पुलिस अधिकारी की कैप भी पहनाई गई थी। बता दें कि CAA यानी कि Citizenship Amendment Act एक बार फिर से चर्चे में है। केंद्र की मोदी सरकार का कहना था कि किसी भी कीमत पर भारतीय नागरिक संशोधन कानून CAA देश में लागू किया जाएगा, जो कि अब लागू कर दिया गया है। इसे लेकर पुलिस को भी निर्देश जारी किया गया था। बीते वर्षों में CAA को लेकर खूब बवाल हुआ था। मुस्लिम समुदाय के लोगों ने इसको लेकर विरोध प्रदर्शन भी किया था। SHAHINBAG का नजारा हम सबने देखा, किस प्रकार से कट्टरपंथियों ने SHAHINBAG को किले में बदल दिया था, लेकिन सरकार किसी भी कीमत पर डटी रही और अब CAA लागू कर दिया गया है। इसी के मद्देनजर यूपी पुलिस के डीजीपी प्रशांत कुमार का एक बयान भी सामने आया था। प्रशांत कुमार ने कहा था कि यूपी पुलिस लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारियों में जुटी है। इसके साथ ही वह CAA के लागू होने को लेकर भी युद्ध स्तर पर तैयारी की जा रही है। उन्होंने आगे कहा था कि अगर किसी तरह के विवाद की कोई सूचना मिलती है तो उससे निपटने के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस पूरी तरह तैयार है। प्रशांत कुमार ने आगे कहा था कि प्रदेश में किसी भी प्रकार से कानून व्यवस्था बिगड़ने नहीं दिया जाएगा। हम पूरी तरह से तैयार हैं, हमारे पास वेपन भी हैं और डंडे भी। यदि आवश्यकता पड़ी तो इसका उपयोग भी किया जाएगा। CAA लागू होने को लेकर उन्होंने कहा था कि पुलिस सभी धर्मगुरुओं से संपर्क बनाए हुए हैं ताकि किसी भी प्रकार से लोगों को भ्रमित ना किया जा सके। उन्होंने कहा था कि अभी राज्य में निवेश का माहौल है और कुछ ऐसा नहीं करने दिया जाएगा जिससे राज्य की छवि पर असर पड़े। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे कहा कि यह सब उनकी ट्रेनिंग का हिस्सा है और इतना पसीना बहाया जा रहा है कि किसी के खून को बहाने की नौबत नहीं आएगी। डीजीपी ने कहा कि हमारी फील्ड फोर्स, हमारे उपकरण किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं। सभी संस्थाओं से हम सूचनाओं का आदान प्रदान कर रहे हैं। डीजीपी प्रशांत किशोर ने कहा कि राज्य की कानून व्यवस्था का स्थिति का जायजा लेने के लिए चुनाव आयोग की एक टीम भी आई थी। इस दौरान टीम ने प्रदेश के अधिकारियों के साथ चर्चा भी की। उन्होंने राज्य की व्यवस्था पर संतुष्टि व्यक्त की और आश्वासन दिया कि प्रदेश में चुनाव हिंसा मुक्त और प्रलोभन मुक्त होंगे। हाल ही में मीडिया से बात करते हुए गृह मंत्री AMIT SHAH ने कहा था कि CAA देश का कानून है और यह पत्थर की लकीर है जो लागू होकर रहेगा। उन्होंने कहा था कि इस कानून को इस चुनाव यानी लोकसभा चुनाव 2024 से पहले लागू किया जाएगा और इसे कोई नहीं रोक सकता। उन्होंने आगे कहा था कि CAA संविधान सभा का वादा था और देश का जब विभाजन हुआ तब PAKISTAN और अब के BANGLADESH से लाखों करोड़ों लोग भारत आ रहे थे। तब कांग्रेस के लोगों ने ही देश से वादा किया था कि देश उनका स्वागत करेगा, लेकिन वोट बैंक के चक्कर में वे अपने वादे भूल गए। अगर भारत अपने 15 अगस्त 1947 के वादे को याद नहीं रखता, उन्हें नागरिकता नहीं देता, तो ये विश्वासघात होगा। CAA को लेकर क्या है विवाद? नागरिक संशोधन कानून में AFGANISTAN, BANGLADESH और PAKISTAN से विशिष्ट धार्मिक समुदायों हिंदू, सिख, जैन, ईसाई, बौद्ध और पारसी को अवैध अप्रवासियों के लिए भारतीय नागरिकता देने का प्रावधान है। इस पर कुछ आलोचकों का कहना है कि ये प्रावधान भेदभावपूर्ण है, क्योंकि इसमें मुसलमानों को शामिल नहीं किया गया है, जिसके कारण ये विवादों के घेरे में है। नागरिकता के लिए कैसे करें आवेदन? नागरिकता पाने की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन ही रखी गई है, जिसे लेकर एक ऑनलाइन पोर्टल भी तैयार किया जा चुका है। नागरिकता पाने के लिए आवेदकों को अपना वह साल बताना होगा जब उन्होंने बिना किसी दस्तावेज के भारत में प्रवेश किया था। साथ ही नागरिकता से जुड़े सभी लंबित मामलों को ऑनलाइन ट्रांसफर कर दिया जाएगा। पात्र विस्थापितों को सिर्फ ऑनलाइन पोर्टल पर जाकर आवेदन करना होगा, जिसके बाद गृह मंत्रालय आवेदन की जांच करेगी और आवेदक को नागरिकता दे दी जाएगी। बता दें कि कुछ अवैध प्रवासियों के लिए नागरिकता की पात्रता अधिनियम भारतीय नागरिकता प्राप्त करने से रोकता है। अवैध प्रवासी वे विदेशी हैं जो वैध पासपोर्ट या यात्रा दस्तावेज के बिना भारत में प्रवेश करते हैं या अनुमत समय से अधिक दिनों तक भारत में रुकते हैं। किसे मिलेगी नागरिकता? CAA लागू होने के बाद नागरिकता देने का अधिकार पूरी तरह से केंद्र सरकार के पास होगा। PAKISTAN, BANGLADESH और AFGANISTAN से आए हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई और पारसी धर्म से जुड़े शरणार्थियों को भारतीय नागरिकता दे दी जाएगी। बता दें कि जो लोग 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में आकर बस गए, उन्हें ही नागरिकता मिलेगी। इस कानून के तहत उन लोगों को अवैध प्रवासी माना गया है जो भारत में वैध यात्रा दस्तावेज, पासपोर्ट और वीजा के बगैर घुस आए हैं या फिर वैध दस्तावेज के साथ तो भारत में आए हैं लेकिन तय अवधि से ज्यादा समय तक यहाँ रुके हुए हैं। कहाँ लागू नहीं होगा CAA? नॉर्थ ईस्ट की ज्यादातर जगहों को नागरिकता कानून से बाहर रखा गया है। संविधान की छठी अनुसूची के तहत आने वाले राज्यों और इलाकों में CAA का कोई असर नहीं दिखेगा, यानी इन जगहों पर अगर कोई शरणार्थी है तो वो नागरिकता नहीं ले सकेगा। इसमें अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर जैसे राज्य शामिल हैं। फिलहाल केंद्र सरकार की तरफ से लोकसभा चुनाव से ठीक पहले CAA को लागू कर दिया गया है। इसे लेकर एक बार फिर विवाद भी शुरू हो चुका है। विपक्षी दलों ने कहा है कि ऐसा कानून भारत में लागू करना ठीक नहीं है। केरल और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्रियों का कहना है कि वे अपने राज्यों में CAA को लागू नहीं होने देंगे। केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने जारी बयान में कहा है कि चुनावों से पहले CAA के प्रावधानों को अधिसूचित करने का कदम देश में अशांति लाना है। वहीं पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा है कि बीजेपी की यह चाल है, हम बंगाल में CAA लागू नहीं होने देंगे।
संविधान क्या कहता है? संविधान के अनुसार भारत के राज्य CAA को लागू करने से इनकार नहीं कर सकते, क्योंकि नागरिकता संघ सूची के तहत आती है, न कि राज्य सूची के अंतर्गत। लोकसभा के पूर्व महासचिव पीडीटी आचारी के अनुसार राज्यों के पास कोई विकल्प नहीं है, उन्हें संसद की ओर से पारित कानून को लागू करना ही होगा। जहां तक राज्यों की शिकायतों का सवाल है, वे हमेशा सुप्रीम कोर्ट का रुख कर सकते हैं। अगर उन्हें लगता है कि उनके नागरिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो वे कोर्ट जा सकते हैं। बता दें कि नागरिकता संशोधन का बिल दिसंबर 2019 में संसद के दोनों सदनों से पास हो गया था। इसके बाद से इसे लेकर देश भर में बड़े पैमाने पर प्रदर्शन हुए। इस कानून के तहत PAKISTAN, AFGANISTAN और BANGLADESH के हिंदू, सिख, जैन, पारसी और ईसाई समुदाय के प्रताड़ित लोगों को भारत की नागरिकता देने का प्रावधान है। लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि ये लोग 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आए हों। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।